येलो दोस्तो मेरा नाम है जिशान और आज में आपको बताने वादा हूँ कि धववा DVR को वाइफाई एडप्टर के तरो किस तरह से ऑनलाइन करते हैं तो दोस्तो ये एक वाइफाई एडप्टर है वाइफाई डॉंगल भी कहलाता है ये तो दोस्तो इसको हमें अपने DVR के बैक साइट पर लगाना है जहाँ पर हमारा माउस लगा होता है उसी के नीचे एक और USB ओप्शन होता है वहाँ पर हमें इसको लगा देना है लगाने बाद दोस्तो हमें इसके मैन्यू में जाने के बाद system में जाना है उसके बाद हमें जाना है network में network पर click करने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक option आएगा TCP connection और उसके बाद Wi-Fi तो जैसे ही हम Wi-Fi connection पर click करेंगे तो जो हमारी dongle होगी वो automatic जो भी उसके आसपास Wi-Fi होगा उसको search कर लेगा तो मेरा जो Wi-Fi आ रहा है वो Z Solutions के नाम से आ रहा है तो इसने automatic इसको search कर लिया है अब हमें इसी network से अपने जो DVR है उसको online कर रहा है तो यहाँ पर हम double click करेंगे double click करते के साथ ही दोस्तों यहाँ पर हमसे पूछेगा एक device का password connection password तो connection password जो है मेरा ぜो wifi का password होगा वही हता है तो यहाँ पर मुझे अपने जो Wi-Fi का password जो भी मेरा Wi-Fi password बोगी दाल देना है वाइ-fi password को डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर मुझे DHCP enable करने के बाद connect पर click करके Grüce कर देना है ओके करने के बाद दोस्तों हम बाहर आ जाएंगे बाहर आते ही हम देखेंगे कि मेरा जो नेटवर्क है वो मेरी वाइफाई डॉंगल से कनेक्ट हो चुका है और तोमेटिक वाइफाई उसने ले लिया है आटमेटिक जो उसका IP था वो आटमेटिक यहाँ पर शो हो चुका है तो अब यह जो है मेरे वाइफाई से कनेक्ट हो चुका है अब मैं देखता हूँ कि जो मेरा DVR है वो ओनलाइन हुआ है या नहीं हुआ है तो मैं एक बार P2P सेटिंग में चेक कर लेता हूँ यहाँ पर जाकर मैं देखता हूँ तो मेरा जो DVR है वो ओनलाइन हो चुका है तो दोस्तो कभी कभी हमें प्रावलम आती है कि कहीं पर हम लैन वायर नहीं डाल सकते हैं तो वहाँ पर यह सबसे बैस्ट और सबसे अच्छा ओप्शन है कि हम यह डांगल लगाएं और वाइफाई के थुरू अपने DVR को ओनलाइन कर दें दोस्तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा अगर आप इस डिवाइस को पर्चेस करना चाते हैं तो मैंने नीचे डेस्क्रिप्शन में अपना वाटसेप नमबर डाल दिया है आप मुझसे डिरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं तो दोस्तो चैनल को सबस्क्राइक करना ना बुलें गुडबाई एंटेक केर